आईफोन्स पे सेल स्टार्ट हो चुकी है, flipkart पे स्टार्ट हो चुका है big savings days and Amazon पे स्टार्ट हो चुका है great republic day sale. तो आइए इस वीडियो में आपको बताता हूं क्या ऑफर्स है, ये सेल डेट कब तक है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये सब आईफोन्स की क्या प्राइजेस है। एंड ऑफकोर्स ये सब मैं एक्सपेक्टेड प्राइजेस नहीं बताऊंगा, फाइनल प्राइस जो रिलीज हुई है वही बताऊंगा। अब हर बार ऐसा देखा जाता है कि कुछ ही टाइम में आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है या फिर नेक्स्ट डे उसकी प्राइस इंक्रीज हो जाती है। तो अगर आप चाहते हो कि आउट ऑफ स्टॉक हो जाए या फिर प्राइस इंक्रीज हो जाए उसके पहले ही आप iPhone परचेज कर लेना चाह रहे हो तो ये वीडियो देखने के बाद इमीडिएटली जाके आप इन दोनों प्लेटफॉर्म से अपना परचेज प्लेस कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अमेजॉन की। तो अमेजॉन पे जो सेल है वो है 17 जनवरी से लेके 20 जनवरी तक। एंड अगर आपके पास प्राइम मेंबरशिप है तो आपके लिए एक दिन पहले ही शुरू हो जाएगी ये वाली sale, that is 16:12 AM। तो 16:12 AM मतलब फिफ्टींथ रात को ये सेल आप लोग के लिए शुरू हो जाएगी। एंड अगर आप प्राइम मेंबर नहीं हो तो फिर आपके लिए शुरू होगी सेल 17 जनवरी। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि प्राइम मेंबरशिप में आपको ले लेना चाहिए, बाद में आउट ऑफ स्टॉक भी हो सकता है, बाद में प्राइस इंक्रीज भी हो सकती है। एंड डिस्काउंट्स की बात करें तो अगर आपके पास एसबीआई का कार्ड है तो आपको अप टू 10% तक डिस्काउंट भी मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं कौन से आईफोन्स में क्या डील्स आई है। तो iPhone टेन आर पे आपको जो डील देखने को मिल रही है that is 34,999। अब मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी डील है। ये प्राइस में अगर आपको iPhone टेन आर मिल रहा है तो आपको मिस बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट जो डील है अमेजॉन पे that is iPhone 12, ये आपको मिल रहा है 53,999 में। तो ऑफकोर्स लास्ट टाइम जितना अच्छा डील नहीं है, लेकिन इतना बुरा भी डील नहीं है। तो अगर आप वेट नहीं करना चाह रहे हो नेक्स्ट डील का तो ये प्राइस पे iPhone 12 परचेज कर सकते हो। अब आगे जाके iPhone 12 पे वही सेम 50,000 का डील वापस आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। तो अगर आपको वेट नहीं करना है, आपको एक अच्छा iPhone खरीदना है तो ये प्राइस में आप खरीद सकते हो उसको। एंड स्पेशली because हमको एग्जैक्टली पता नहीं है कि नेक्स्ट सेल कब आएगा एंड क्या प्राइस पे आएगा। तो ये तो हो गया अमेजॉन के बारे में। अब चलते हैं flipkart पे। तो flipkart का जो सेल है वो 17 जनवरी को शुरू होगा एंड 22 जनवरी को खत्म होगा। लेकिन सेम अमेजॉन की तरह अगर आप flipkart के एक प्लस मेंबर हो तो आपके लिए जो सेल है वो 16:12 AM को ही शुरू हो जाएगी, that is fifteenth रात को आप अपने आईफोन्स खरीद सकते हो। एंड डिस्काउंट्स की बात करें तो अगर आपके पास आईसीआईसीआई का कार्ड है तो आपको अप टू 10% डिस्काउंट भी मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं कि flipkart पे ऐसे कौन से आईफोन्स है जिनके ऊपर सेल आई है एंड क्या है वो ऑफर्स। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं iPhone 12 mini की। तो ये आपको मिल रहा है 41,999। ऑफकोर्स ये प्राइस भी लास्ट डील जितनी अच्छी नहीं है, लेकिन इतनी बुरी भी नहीं है। तो अगर आपको नेक्स्ट ड्रॉप के लिए वेट नहीं करना है तो ये प्राइस में आप iPhone 12 mini परचेज कर सकते हो। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone 12 की। तो यहाँ पे भी आपको सेम अमेजॉन जैसा ही प्राइस देखने को मिल रहा है, that is 53,999। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि 53,999 iPhone 12 के लिए एक अच्छी प्राइस है, आप इस प्राइस में iPhone 12 परचेज कर सकते हो, स्पेशली अगर आप नेक्स्ट डील के लिए वेट नहीं करना चाहते हो। बाकी अगर iPhone SE 2 की बात करें, iPhone 11 की बात करें, iPhone 13 की पूरी सीरीज की बात करें, तो इनमें कोई भी अच्छी डील नहीं आई है, इसलिए उन फोन्स पे बात करने का कोई पॉइंट ही नहीं है। तो अगर आप इन आईफोन्स में इंटरेस्टेड हो तो आपके बजट के हिसाब से इस सेल में अपना iPhone परचेज कर सकते हो, एंड वो भी जल्दी करना इसके पहले कि वो आउट ऑफ स्टॉक हो जाए या फिर नेक्स्ट डे उसकी प्राइस इंक्रीज हो जाए। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें, एंड अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो या फिर अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।